If a white light is used in Young's double slit experiment, तो जब हम भी, हम जब भी हम वाइट लाइट यूज़ करते हैं तो सिचुएशन ये होती है कि जो सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज बनती है वो तो वाइट ही बनती है, क्योंकि उसमें सभी कलर्स के मैक्सिमा एक साथ बन जाते हैं तो वो वाइट होती है। लेकिन बाकी सारे कलर्स के जो first maxima, second maxima, third maxima है वो अलग-अलग लोकेशन पे बनते हैं। क्यों? क्योंकि सबकी वेवलेंथ अलग-अलग है, सबकी फ्रिंज विड्थ अलग-अलग होगी, ठीक है, तो वो सारे मैक्सिमा अलग-अलग पोजीशन पे बनेंगे। तो जो पैटर्न दिखाई देता है वो सेंट्रल तो वाइट दिखाई देता है, उसके आसपास कलर्ड मैक्सिमा दिखाई देते हैं, ठीक। तो very few colour fringes can be seen with first order violet fringe being closer to the central white fringe, ठीक। इसका मतलब सेंट्रल फ्रिंज तो आपकी वाइट ही है, ठीक। अब उसके बाद जो कलर्ड फ्रिंजेस बनेंगी तो उसमें कौन से कलर की फ्रिंज सबसे पास बनेगी, तो जिसकी फ्रिंज विड्थ सबसे कम होगी वो सबसे पास बनेगी। फ्रिंज विड्थ का फॉर्मूला होता है lambda capital D upon small D. तो जिसकी वेवलेंथ सबसे कम होगी, ठीक, उसकी फ्रिंज विड्थ सबसे कम होगी और वो फ्रिंज जो है वो सेंट्रल मैक्सिमा के सबसे करीब बनेगी। तो वॉयलेट कलर का वेवलेंथ, वॉयलेट कलर की वेवलेंथ सबसे कम होती है, तो वॉयलेट कलर की फ्रिंज विड्थ सबसे कम होगी, तो व्हाइट के बाद सो सबसे पहली जो कलर, कलर्ड फ्रिंज दिखाई देगी वो आपको वॉयलेट दिखाई देगी। So A part is the correct answer. Beam of light consisting of two wavelength, एक तो आपका सिक्स फाइव डबल जीरो एंगस्ट्रॉम एक है वेवलेंथ और एक five two double zero angstrom है। और ये कह रहे हैं कि जो एमथ ब्राइट है सिक्स फाइव डबल जीरो एंगस्ट्रॉम की वो कोइंसाइड कर रही है एनथ ब्राइट जो कि five two double zero angstrom की है, ठीक, एट ए मिनिमम डिस्टेंस। तो उनकी वैल्यू पूछ रहे हैं, ठीक है। तो मैंने ये क्वेश्चन बनाई भी थी, क्वेश्चन में आई भी थी, ठीक है, कि अगर वाई पॉइंट पे ये दोनों के मैक्सिमा कोइंसाइड कर जा रहे हैं तो वाई पॉइंट का जो पाथ डिफरेंस होगा वाई डी ओवर डी, ये जो पाथ डिफरेंस होगा यही एम लैम्डा वन के बराबर होगा और यही एन लैम्डा टू के बराबर होगा। मैंने ये माना है कि उस पोजीशन पे वाई लोकेशन पे 6500 एंगस्ट्रॉम का जो है वो एमथ मैक्सिमम बन रहा है और 5200 का एनथ मैक्सिमम बन रहा है। उन्होंने कहा भी वही है कि एमथ ब्राइट फ्रिंज बन रही है 6500 वाले की, तो वही पाथ डिफरेंस एम लैम्डा के बराबर होगा, और एनथ ब्राइट फ्रिंज बन रही है 5200 वाले की, तो वही पाथ डिफरेंस एन लैम्डा टू के बराबर होगा। तो एम और एन की वैल्यू पूछी जा रही है, तो बहुत ही सिंपल है। इन दोनों इक्वेशंस को अगर हम इक्वेट करेंगे तो एम बाई एन का जो रेशियो आने वाला है वो आपका फोर अपॉन फाइव आ जाएगा। यानी पहली बार, अ, 6500 एंगस्ट्रॉम का फोर्थ मैक्सिमा और 5200 एंगस्ट्रॉम का फिफ्थ मैक्सिमा जो है वो कोइंसाइड कर जाएँगे पहली बार। दूसरी बार जो है अगर ये फोर बाई फाइव है तो ये एट बाई टेन भी हो सकता है, उसके बाद ये ट्वेल्व बाई फिफ्टीन भी हो सकता है, तो ये उसके आगे की सिचुएशन है, ठीक है। लेकिन सबसे क्लोजेस्ट सेंट्रल मैक्सिमा की सबसे क्लोजेस्ट, अ, 6500 का फोर्थ मैक्सिमा और 5200 का फिफ्थ मैक्सिमा जो है वो कोइंसाइड करेंगे। उसके बाद 6500 का एट्थ मैक्सिमा और 5200 का टेंथ मैक्सिमा कोइंसाइड करेंगे, और उसी तरह से फिर और आगे कहानी बढ़ती चली जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, उसमें कहते हैं यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट है, बाइक्रोमेटिक लाइट यूज कर रहे हैं, 400 एंगस्ट्रॉम और 560 एंगस्ट्रॉम, और स्लिट के बीच का सेपरेशन दिया है, स्क्रीन की डिस्टेंस भी दी है। तो मिनिमम डिस्टेंस पूछ रहे हैं दो successive region of complete darkness, ठीक है। अब यहाँ खेल कंप्लीट डार्कनेस का है, ठीक। तो मैंने कहा चलो पहले वाई वन वो लोकेशन है जहाँ पे कंप्लीट डार्कनेस आई है, तो वाई वन के लिए पाथ डिफरेंस होगा Y one small D upon capital D, और ये, ये मान लिया, आराम समझना आपको, या मैं डायग्राम बना के करता हूँ इसको, ठीक है। मैंने कहा कि चलो ये आपका सेटअप है वाई डी ए सी का, ठीक, ये आपकी स्क्रीन है, सेंट्रल लाइन है, और पहली लोकेशन मैंने कहा Y one, Y one location पे दो वेवलेंथ है आपके पास, एक लैम्डा वन है, एक लैम्डा टू है, लैम्डा वन है और लैम्डा टू है। और मैंने कहा वाई वन पे फर्स्ट पहली बार ऐसी लोकेशन है जहाँ पे दोनों के मिनिमा, दोनों की डार्क कंप्लीट डार्कनेस हो जाती है ना, दोनों के मिनिमा बनते हैं। तो 400 वाले का एनथ मिनिमा बन रहा है, नाम दे देते हैं कुछ, और 560 वाले का एमथ मिनिमा बन रहा है, ये हम मान लेते हैं। तो इक्वेशन क्या बनेगी, तो वाई वन के लिए पाथ डिफरेंस होगा Y one small D upon capital D, nth minima बन रहा है 400 वाले का, तो two N minus one times four hundred by two, lambda by two, और उसी पाथ डिफरेंस पे एमथ मिनिमा बन रहा है 560 वाले का, तो ये हो जाएगा two M minus one times five sixty by two. ये दो इक्वेशन बन गई, ठीक, पहली बार ऐसा होगा। तो जरा निकालते हैं, चेक करते हैं क्या आंसर बनने वाला है इसका। तो जब हम इन दोनों को इक्वेट करेंगे आपस में, तब हमें उनकी वैल्यूज पता लगेंगी एमथ और एनथ मिनिमा की। तो देखते हैं जरा, कैलकुलेट करते हैं कितना आने वाला है। तो ये 2 से 2 जो है वो आपको कैंसिल आउट हो जाएगा, बाकी ये 0 से 0 चला जाएगा ये, और 4 से कैंसिल करेंगे 10 टाइम्स, 4 से कैंसिल करेंगे तो 14 टाइम्स, तो ये 5 टाइम्स जाएगा और ये 7 टाइम्स। तो ये two N minus one upon two M plus one, ये आपका आंसर आ रहा है सेवन इज टू फाइव। तो जरा पहली बार वैल्यू डाल के निकालते हैं क्रॉस करके किन का क्या वैल्यूज आ जाएंगी, ठीक है। या मैं डायरेक्ट समझा देता हूँ आपको, ये ऊपर भी एक ऑड नंबर है, नीचे भी ऑड नंबर है, तो 7 और 5 चल सकता है। सेवन होने के लिए, सेवन होने के लिए एन जो है वो आपका होना चाहिए 4, ठीक है, यहाँ भी माइनस होगा, और जो एम है वो आपका होना चाहिए थ्री। देखिए जरा ढंग से आराम से डाल के, ऑड नंबर है, ऑड के ही बराबर है, आराम से हो जाएगा। एन की वैल्यू फोर डालेंगे तो फोर टू जा एट माइनस वन सेवन हो जाएगा, और एन एम की वैल्यू थ्री डालेंगे तो थ्री टू जा सिक्स माइनस वन फाइव हो जाएगा। तो एक वैल्यूज तो ये आ गई कि 400 का चौथा मिनिमा और 560 का तीसरा मिनिमा आपस में कोइंसाइड करेंगे। पहली, पहला रिजल्ट हमारे पास ये आ गया। और ये रेशियो क्या हो सकता है, ये रेशियो हो सकता है डबल करेंगे तो fourteen is to ten, but ये फोर्टीन इज टू टेन होगा नहीं क्योंकि ऑड नंबर है, ऊपर भी ऑड नंबर है नीचे भी ऑड नंबर है। तो उसका अगला क्या हो सकता है, अगला हो सकता है twenty one is to fifteen, twenty one is to fifteen बिल्कुल हो सकता है, ठीक। तो seven five seven is to five हो सकता है, फोर्टीन इज टू टेन नहीं हो सकता क्योंकि ऑड नंबर्स हैं। Twenty one is to fifteen हो सकता है। तो ट्वेंटी वन और फिफ्टीन अगर हम सोचेंगे तो एन कितना आ जाएगा, तो एन आ जाएगा आपका इलेवन, ठीक है, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू माइनस वन करेंगे तो ट्वेंटी वन हो जाएगा। और एम कितना आएगा, तो एम आएगा एट, एट टू जा सिक्सटीन माइनस वन फिफ्टीन, ठीक। तो अगली बार जो है वो इलेवेंथ मिनिमा और एट्थ मिनिमा दोनों के जो हैं वो कोइंसाइड करेंगे। और ये मान लिया डिस्टेंस वाई वन पे हो रहा है, ये मान लिया डिस्टेंस वाई टू पे हो रहा है, और आपको इन दोनों के बीच का गैप पूछा गया, यानी आपसे पूछा गया Y two minus Y one कितना होगा, ये आपसे पूछा गया। तो वाई वन निकालें फिर, तो वाई वन कैसे निकालेंगे, तो ये वाली इक्वेशन आपको यूज करनी है, ठीक है। Y one D upon capital D is equal to two N minus one times lambda by two, lambda कितना फोर हंड्रेड अपॉन टू, ठीक। अब यहाँ से वाई वन वाई टू दोनों मिल जाएगा, कैसे, अगर आपने एन की वैल्यू इसमें डाली फोर, इसमें एन की वैल्यू क्या डाली फोर, तो यहाँ से वाई वन मिल जाएगा आपको। और जब आप इसमें एन की वैल्यू डालोगे इलेवन, तो यहाँ से क्या मिल जाएगा आपको, वाई टू मिल जाएगा। तो ये आगे का काम मैं आप पे छोड़ देता हूँ, एन की वैल्यू फोर डाल के वाई वन निकालो, एन की वैल्यू इलेवन डाल के वाई टू निकालो, और Y two minus Y one करो, आपको एक आंसर मिलेगा। वही होगा दो सक्सेसिव पॉइंट्स के बीच का गैप जहाँ पे इंटेंसिटी मिनिमम हो रही है, ठीक। तो ये अच्छा क्वेश्चन था, इसको ढंग से करना है पूरा आपको। 152। अब आते हैं 153 पे। इसमें क्या है कि दो WAVES आपको दी हुई हैं और फेज डिफरेंस के बारे में आपसे पूछ रहे हैं, ठीक। तो ये जो पॉइंट फाइव है, ये जो पॉइंट गौर से देखेंगे अगर हम, तो ये ऊपर वाली इक्वेशन साइन की है, नीचे वाली इक्वेशन कॉस की है। साइन में पॉइंट फाइव जो है वो ऐड है रेडियन, कॉस में कुछ नहीं है, तो कॉस को भी साइन में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो cos theta sine ninety plus theta जो होता है वो कॉस थीटा होता है, ठीक है। साइन नाइन्टी प्लस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा। तो इस कॉस को साइन में कन्वर्ट करेंगे तो पहली वाली इक्वेशन तो साइन की लिखी है, दूसरी वाली इक्वेशन वाई टू भी साइन की इक्वेशन आ जाएगी, टेन इस पावर सिक्स आ जाएगा, यहाँ कॉस की जगह आ जाएगा साइन आ जाएगा, बाकी हंड्रेड टी वैसा ही रहेगा, प्लस एक्स बाई फिफ्टी भी वैसा ही रहेगा, एक्स बाई फिफ्टी भी वैसा ही रहेगा, plus plus pi by two.
ठीक, ये दूसरी इक्वेशन है। तो पहले वाली और दूसरे वाली इक्वेशन अब दोनों ही साइन में आ चुकी हैं, दोनों ही पॉजिटिव हैं, और अब इनके बीच का अगर हम फेज डिफरेंस फाइंड करेंगे डेल्टा फाई, तो इस पूरे फेज में से इसका पूरा फेज जो है वो माइनस कर देते हैं। तो इसमें से इसमें माइनस करोगे तो आपके पास pi by two minus point five बचेगा। पाई बाई टू कितना होता है, तो पाई बाई टू होता है आपका three point one four divided by two, radian में कर रहे हैं, माइनस पॉइंट फाइव, तो यह आ जाएगा one point zero, one point five seven, one point five seven minus point five, तो ये आपका आ जाएगा वन पॉइंट जीरो सेवन रेडियंस। ठीक, so your answer is A part. 158, 158 में कह रहे हैं ये telescope has a objective lens of 10 centimetre diameter. ठीक है, टेलीस्कोप का जो ऑब्जेक्टिव लेंस है उसकी डायमीटर आपको दिया हुआ है। ठीक है, तो मैं लिख लेता हूँ डी, डी कितना दिया है, तो ये है 10 सेंटीमीटर। ठीक, और ये कह रहे हैं कि <coughs> and is situated at a distance of 1 kilometre from two objects. दो ऑब्जेक्ट्स हैं इस तरह से, और उनसे टेलीस्कोप जो है वो 1 किलोमीटर दूर रखा हुआ है, यानी 1000 मीटर डिस्टेंस पर रखा हुआ है। और जो वेवलेंथ यूज कर रहे हैं, ये पूछ रहे हैं मिनिमम डिस्टेंस इनके बीच में कितनी हो ताकि ये वेल रिजॉल्व हो। ठीक है, आराम से रिजॉल्व हो जाएं, ये एक्स डिस्टेंस मान लेते हैं। और जो वेवलेंथ यूज कर रहे हैं वो है आपकी 5000 एंगस्ट्रॉम। तो जो रिजॉल्विंग पावर होती है, ठीक है, जो रिजॉल्विंग पावर होती है वो होती है टेलीस्कोप की D upon one point two two lambda, one point two two lambda, ये रिजॉल्विंग पावर है। और resolving power limit of resolution के इनवर्स होती है। मतलब लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन क्या है, ये दोनों ऑब्जेक्ट टेलीस्कोप पे जो एंगल बना रहे होंगे, तो ये दोनों लाइट लाइंस भेज दी मैंने, ये जो एंगल बन रहा होगा थीटा, तो ये लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन होती है थीटा, और इसका जो इनवर्स होता है वो रिजॉल्विंग पावर होती है। मतलब ये आपकी इक्वेशन बनेगी। लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन कितना मिनिमम एंगल ये रिजॉल्व कर सकता है, उसका इनवर्स होता है रिजॉल्विंग पावर, और रिजॉल्विंग पावर का फॉर्मूला होता है D upon one point two two lambda telescope के लिए। अभी हम थीटा कैसे लिखेंगे, तो थीटा जो आपका लिखा जाएगा वो लिखा जाएगा आर्क अपॉन रेडियस, आर्क है एक्स और रेडियस है 1000, तो ये 1000 ऊपर आ जाएगा, is equal to D upon one point two two lambda. ठीक, अब आपको इसमें सारी वैल्यू डाल देनी है, एक्स आपको फाइंड करना है, बाकी सब कुछ आपको दिया है। ठीक है, डायमीटर भी दिया है ऑब्जेक्टिव का, और जो वेवलेंथ है वो भी दी है, सारी एक ही यूनिट में डालना, तो आपको एक्स जो है वो आपको एक आंसर मिल जाएगा कि मिनिमम सेपरेशन कितना होना चाहिए अगर टेलीस्कोप 1 किलोमीटर दूर रखा हुआ है तो।
155. Double slit experiment is performed with light of wavelength 500 nanometer. A thin film of thickness 2 micrometer is and refractive index 1.5 is introduced in the path of upper beam. Central maxima कितना ऊपर शिफ्ट हो जाएगा? तो स्लिट लगाने से जो पाथ डिफरेंस आता है वो mu minus one into T होता है, और वो अगर एन लैम्डा के बराबर है तो सेंट्रल मैक्सिमा जो है वो एन फ्रिंजेस के बराबर ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। तो निकाल लेते हैं, अभी पता लग जाएगा। या नम कितनी फ्रिंजेस सेंट्रल मैक्सिमा शिफ्ट हो जाएगा, सीधे लिख लेते हैं mu minus one into T upon lambda. Mu कितना वन पॉइंट फाइव माइनस वन, तो ये पॉइंट फाइव हो जाएगा। थिकनेस कितनी है, थिकनेस है दो माइक्रोमीटर, तो two into ten is power minus ten, sorry minus six upon wavelength कितनी है, वेवलेंथ है पाँच सौ नैनोमीटर, यानी ten is power minus nine. अब जरा देखते हैं क्या होने वाला है। ये माइनस नाइन ऊपर जाएगा तो ये प्लस नाइन हो जाएगा, तो प्लस नाइन का मतलब ये प्लस थ्री हो गया, यानी ये थाउजेंड हो जाएगा। थाउजेंड हो जाएगा, फाइव हंड्रेड से कैंसिल करेंगे तो ये टू टाइम्स हो जाएगा, और ये तो वन हो जाएगा, मल्टीप्लाई करके टू से और मल्टीप्लाई करोगे तो टू बचेगा, यानी एन की वैल्यू टू आ जाएगी, यानी दो फ्रिंजेस जो है वो अपवर्ड शिफ्ट हो जाएंगी। और जिधर जिधर फिल्म थिन फिल्म इंट्रोड्यूस करते हैं उसी डायरेक्शन में फ्रिंज पैटर्न शिफ्ट हो जाता है, तो shift upwards by two fringes. 155. The beam of light of wavelength 600 nanometer from a distant source falls on a single slit 1 meter wide and the resulting diffraction pattern is observed on screen 2 meter away. The distance between the first dark fringe on either side, बहुत ही सिंपल है, first dark fringe on either side के बीच की जो डिस्टेंस होती है वो 2 times lambda capital D upon small d होती है, ठीक है, डिफ्रैक्शन पैटर्न में। तो सबको सारी वैल्यू डाल देनी है। ये स्लिट की विड्थ है, ये स्क्रीन तक का डिस्टेंस है, और ये वेवलेंथ है, और ये आपको आंसर मिल जाएगा। सब कुछ डालना है आपको, सॉल्व करना है, आपको एक आंसर मिल जाएगा। A parallel beam of monochromatic light is incident normally on a slit. The diffraction pattern is observed on the screen placed at the focal plane of the convex lens. सही है। If the slit width is increased, the central maxima के बारे में पूछ रहे हैं क्या है, ठीक है। तो स्लिट विड्थ अब आप इंक्रीज करोगे तो जो सेंट्रल मैक्सिमा होता है डिफ्रैक्शन पैटर्न का, जिसकी विड्थ होती है two lambda D upon D. अब स्लिट विड्थ इंक्रीज करने से क्या होगा कि जो डिफ्रैक्शन पैटर्न है उसकी विड्थ डिक्रीज होती चली जाएगी, ठीक है, बिकम्स नैरोअर, बिकम्स नैरोअर। अब नैरोअर के साथ दो, दो ऑब्जर्वेशन है, ठीक है, फेंटर है और ब्राइटर है। तो मुझे ऐसा लगता है जितना नैरो होता जाएगा उतना ब्राइट होता चला जाएगा, क्योंकि वो जो पूरी इंटेंसिटी है वो थोड़े रीजन में कंप्रेस होती जा रही है। जितने कम रीजन में कंप्रेस होती जाएगी उतनी वो ब्राइट होती चली जाएगी। तो मेरे हिसाब से आंसर जाएगा डी पार्ट, 157 का डी पार्ट।
Lambda A and lambda M are wavelength of beam of light in air and medium respectively. If theta is the polarizing angle then the correct relation क्या होगा? ठीक है, बहुत ही सिंपल है। अगर थीटा पोलराइजिंग एंगल है तो जो टेन थीटा होता है वो म्यू के बराबर होगा। ठीक है, अब वो म्यू और लैम्डा में क्या रिलेशन बनेगा, तो मीडियम में जो वेवलेंथ होगी वो हो जाएगी एयर की वेवलेंथ अपॉन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो म्यू की वैल्यू अगर हम यहाँ से निकालेंगे तो ये lambda A upon lambda M आ जाएगा। तो ये बन गया आपका lambda A upon lambda M. तो ये रिलेशन मिलेगा टेन थीटा का। तो अगर यहाँ से लैम्डा ए निकालेंगे तो लैम्डा ए जो आ जाएगा वो आ जाएगा lambda M times tan theta, but ऐसा कोई रिलेशन दिया नहीं है तो कॉट थीटा वाला निकाल लेते हैं। तो अगर लैम्डा एम निकालेंगे तो लैम्डा एम जो आएगा वो आ जाएगा lambda A into cot theta. ये आंसर है आपके पास। So your answer is D part. दो कोहेरेंट सोर्सेज हैं डिफरेंट इंटेंसिटी के और मैक्सिमम और मिनिमम इंटेंसिटी का रेशियो 25। तो ऐसे क्वेश्चन हम कई बार कर चुके हैं कि मैक्सिमम और मिनिमम का रेशियो जो है वो twenty five is to one दिया है, ठीक। और सोर्सेज की इंटेंसिटी पूछ रहे हैं तो बहुत ही आसान है। मैक्सिमम को लिखो आप under root I one plus under root I two का होल स्क्वायर, और मिनिमम को लिखो under root I one minus under root I two का होल स्क्वायर। दोनों तरफ अंडर रूट लो तो ये खत्म हो जाएगा और ये खत्म होगा तो यहाँ रेशियो जो आएगा वो फाइव इस टू वन आ जाएगा। उसके बाद क्रॉस मल्टीप्लाई करो, थोड़ी सी मेहनत करो, आपको आंसर मिल जाएगा। Figure below shows diffraction due to single slit at first minima is obtained the diffract in the direction shown, then the path difference between ray 1 and 3. 1 और 3 के बीच में पाथ डिफरेंस, तो 1 और 3 का तो ये पूरी की पूरी फ्रिंज विड्थ हो गई, सॉरी पूरी की पूरी स्लिट विड्थ हो गई, जिसको हम ए कह देते हैं ए, और उनका बीच का पाथ डिफरेंस तो ए साइन थीटा ही होगा, और ए साइन थीटा को तो फर्स्ट मिनिमा की कंडीशन ही होती है कि वो लैम्डा के बराबर होता है, ठीक है। तो फर्स्ट और थर्ड के बीच का अगर पाथ डिफरेंस पूछा जा रहा है तो ये कंडीशन तो फॉलो हो ही जा रही है, तो वो आएगा लैम्डा। लेकिन अगर फर्स्ट और सेकंड का पूछा जाता, <coughs> ठीक है, तो हम लिखते A by two sine theta, और ए साइन थीटा का लैम्डा होता है तो A by two sine theta क्या होता है, लैम्डा बाई टू, तो आंसर लैम्डा बाई टू आ जाता, ठीक है। फर्स्ट और सेकंड का अगर पूछा जाता, हमसे फर्स्ट और थर्ड का पूछा जा रहा है तो सीधे आंसर क्या बनेगा इसका, लैम्डा, क्योंकि वही कंडीशन होती है फर्स्ट मिनिमा के लिए। In a diffraction pattern formed by a single slit, the angular width of the central maxima does not depend upon. Angular width निकाल लेते हैं तो लीनियर विड्थ होती है 2 lambda capital D upon small d, और इसको कैपिटल डी से अगर डिवाइड करेंगे तो ये एंगुलर विड्थ आ जाएगी ऑफ प्राइमरी मैक्सिमा या सेंट्रल मैक्सिमा, और डी से डी कैंसिल आउट हो जाएगा तो ये 2 लैम्डा अपॉन डी के बराबर आ रहा है, यानी ये वेवलेंथ पे डिपेंड कर रहा है और स्लिट विड्थ पे डिपेंड कर रहा है। तो वेवलेंथ पे डिपेंड कर रहा है, स्लिट विड्थ पे डिपेंड कर रहा है, डिस्टेंस पे डिपेंड नहीं कर रहा है, ठीक है। तो आंसर क्या बनेगा इसका, सी पार्ट्स, इस पे डिपेंड नहीं करेगा ये।
The amplitude of two interfering beams are A1 and A2. They are about to, they are out of phase by pi. Resulting intensity will be, resulting intensity कितनी होगी? तो पहले रिजल्टिंग एम्पलीट्यूड निकाल लेना। रिजल्टिंग एम्पलीट्यूड होगा A1 minus A2, और रिजल्टिंग एम्पलीट्यूड का जो स्क्वायर के प्रोपोर्शनल जो होगी वो रिजल्टिंग इंटेंसिटी होगी। ठीक, तो आंसर क्या बनेगा आपका? डी पार्ट। अगले क्वेश्चन में कह रहे हैं the angle of incident at which reflected light is totally polarised for reflection from air to glass. तो वो एंगल तो सीधा ही सीधा टेन थीटा होता है, टेन आई, टेन आई किसके बराबर होता है? म्यू के बराबर। यहाँ पे एन है तो ये एन के बराबर हो जाएगा। ठीक है, 163। ठीक है, तो एंगल आई अगर निकालना है तो क्या बनेगा ये? टेन इनवर्स एन। सीधे ब्रूस्टर एंगल पूछ लिया आपसे, तो I is equal to tan inverse N. तो ये आंसर बन गया आपका ए पार्ट, 163 का ए पार्ट। अब हम आते आगे आते हैं। इसमें कह रहे हैं 164 में यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट है, separation between the slits 0.9 millimetre है और फ्रिंजेस 1 मीटर दूर एब्जॉर्ब हो रही हैं, ऑब्जर्व हो रही हैं, और कैपिटल डी भी दिया है, स्मॉल डी भी दिया है। और if it produces the dark second dark fringe, तो सारी चीज़ें तो आपकी दी हुई हैं। और सेकंड डार्क फ्रिंज जो है वो वन मी-, वन मिलीमीटर है सेंट्रल फ्रिंज से। तो फर्स्ट डार्क जो होती है वो half times lambda D upon D distance पे होती है, और जो सेकंड डार्क होगी वो आपकी three by two times lambda D upon D distance पे होगी। तो ये आपको डिस्टेंस दी हुई है पूरी, सेकंड डार्क तक की जो डिस्टेंस है वो आपको दी हुई है, और आपको कैपिटल डी दिया है, आपको स्मॉल डी दिया है, बस वेवलेंथ पूछ रहे हैं, सारी वैल्यू डालो, वेवलेंथ आपको मिल जाएगी। अगले क्वेश्चन में भी कह रहे हैं मोनोक्रोमैटिक सोर्स हम यूज़ कर रहे हैं और इंटरफेरेंस फ्रिंजेस स्क्रीन पे जो इंटरफेरेंस फ्रिंजेस बनेंगे उनकी शेप क्या है, तो ये मैंने क्लास में पढ़ाया है, ये है हाइपरबोला। In a Young's double slit experiment intensity at a point is 1/4 of the maximum intensity. Angular position पूछ रहे हैं उसकी क्या होगी, ठीक है। तो इंटेंसिटी जो है वो 1/4 है मैक्सिमम इंटेंसिटी की। तो अगर सिंगल सोर्स की इंटेंसिटी आई नॉट है तो maximum intensity four I naught होती है, और उसकी 1/4 है इंटेंसिटी, यानी नेट इंटेंसिटी आई नॉट के ही बराबर है, ठीक है। तो आई नेट जो है जिसकी इक्वेशन बनती है I one plus I two plus two under root I one I two cos delta phi, ये फॉर्मूला है, और नेट इंटेंसिटी है वो आई नॉट के ही बराबर है, ठीक। तो क्या होगी सिचुएशन, आई नॉट से आई नॉट क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। इस आई नॉट को इधर ले आते हैं तो ये माइनस आई नॉट हो जाएगा, और इस तरफ जो आ रहा है वो two I naught cos delta phi आ जा रहा है। तो कॉस डेल्टा फाई यहाँ से माइनस हाफ आएगा, तो डेल्टा फाई जो है वो 120 डिग्री आ जाएगा, कॉस 120 माइनस हाफ होता है, यानी टू पाई बाई थ्री हो जाएगा ये।
अगर डेल्टा फाई है तो जरा देखते हैं डेल्टा एक्स कितना आएगा पाथ डिफरेंस। तो पाथ डिफरेंस जो आ जाएगा वो आ जाएगा lambda upon two pi into delta phi, two pi by three, यानी लैम्डा बाई थ्री आ जाएगा पाथ डिफरेंस। पाथ डिफरेंस अगर लैम्डा बाई थ्री है तो पाथ डिफरेंस ही होता है वाई डी ओवर डी के बराबर। तो यहाँ से वाई अपॉन वाई कितना आ जाएगा, तो वाई अपॉन कैपिटल डी कितना आ जाएगा, मैं ये निकालता हूँ, वाई अपॉन कैपिटल डी कितना आ जाएगा, तो वाई अपॉन कैपिटल डी आ जाएगा lambda upon three small D. ये इसलिए निकाला क्योंकि वाई अपॉन कैपिटल डी ही होता है एंगुलर, एंगुलर पोजीशन उसकी जो, ठीक है। अगर ये डिस्टेंस वाई है और ये डी है तो जो एंगल होगा एंगल थीटा वो वाई अपॉन डी के ही बराबर होगा, ठीक है। ये बात समझ में आ रही है आपको, ठीक है। तो या फिर और आसान करना चाहें तो और सिंपल रख सकते हैं क्योंकि साइन थीटा के टर्म्स में दिया है। तो ये जो पाथ डिफरेंस आपका आया है वो लैम्डा बाई थ्री आया, और पाथ डिफरेंस की फंडामेंटल इक्वेशन होती है डी साइन थीटा, बिल्कुल फंडामेंटल बिना किसी अप्रोक्सीमेशन के। तो यहाँ से साइन थीटा जो मिलेगा वो निकाल लेते हैं, तो साइन थीटा मिलेगा वो आ जाएगा लैम्डा अपॉन थ्री डी। तो थीटा कितना आ जाएगा, तो थीटा आपका आ जाएगा sine inverse lambda upon three D. So your answer is C part. In Young's double slit experiment the separation between the slit and the screen increases. Separation हम बढ़ा रहे हैं तो फ्रिंज विड्थ क्या होगी, फ्रिंज विड्थ का फॉर्मूला जो है वो सिंपल है लैम्डा डी अपॉन डी। तो सेपरेशन अगर आप बढ़ाओगे तो फ्रिंज विड्थ भी बढ़ती चली जाएगी, ठीक है। कैपिटल डी बढ़ाओगे तो फ्रिंज विड्थ भी बढ़ती चली जाएगी, इंक्रीजेज। अगले वाले क्वेश्चन में कह रहे हैं कि अपर्चर स्क्रीन जो है वो दो मीटर दूर है, मतलब स्क्रीन डिस्टेंस दो मीटर है और फ्रिंज विड्थ आपको वन मीटर दी हुई है, लाइट का वेवलेंथ दी हुई है, थिन प्लेट हम यूज़ कर रहे हैं, तो कितना डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा, ठीक है। तो उससे जो पाथ डिफरेंस आता है वो mu minus one into T के बराबर आता है, और अगर वो एन लैम्डा के बराबर है तो एन फ्रिंजेस जो हैं शिफ्ट हो जाएंगी, नंबर ऑफ फ्रिंजेस कितनी शिफ्ट हो जाएंगी ये पता लग जाएगा आपको। और जितनी फ्रिंजेस शिफ्ट हो गई हैं अगर उनकी डिस्टेंस निकालनी है तो एक फ्रिंज विड्थ होती है लैम्डा डी अपॉन डी, और एन फ्रिंजेस शिफ्ट हो रही हैं तो इंटू एन करेंगे तो इतना इस पैटर्न जो है वो स्क्रीन पे शिफ्ट हो जाएगा। तो इसको सब कुछ सारी वैल्यू डाल के खुद ही सॉल्व करना है आपको। एक सिंगल स्लिट यूज कर रहे हैं डिफ्रैक्शन पैटर्न में रेड लाइट के साथ, और रेड लाइट को हम वॉयलेट लाइट के साथ चेंज कर रहे हैं, तो वेवलेंथ तो कोई बहुत ज़्यादा चेंज नहीं हुआ है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि वहाँ पे पाँच हज़ार एंगस्ट्रॉम है और आपने एक्स रेज लगा दी तो सौ गुना चेंज हो गई, ऐसा नहीं, एक दो गुना चेंज हो गई वेवलेंथ, ठीक है। तो वेवलेंथ कम हो जाएगी तो जो सेंट्रल ब्राइट पैटर्न था वो भी पैटर्न जो है वो नैरोअर हो जाएगा। वेवलेंथ कम यूज़ कर रहे हो आप, रेड लाइट की जगह वॉयलेट लाइट यूज़ कर रहे हो, तो वेवलेंथ डिक्रीज हो रही है, इसका मतलब लैम्डा डी अपॉन डी भी डिक्रीज करेगा। तो जो प्राइमरी मैक्सिमा की विड्थ है वो भी कम हो जाएगी, सेकेंडरी मैक्सिमा की विड्थ भी कम हो जाएगी, तो फ्रिंज पैटर्न जो है वो नैरोअर हो जाएगा, बिकम्स नैरोअर, बी पार्ट।
इसमें एंगल ऑफ इंसिडेंस 60 डिग्री है और रिफ्लेक्टेड लाइट कंप्लीटली पोलराइज्ड है, तो यहाँ से आप म्यू फाइंड कर सकते हो, तो tan sixty is equal to mu हो जाएगा, यानी दूसरे मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो रूट थ्री पता लग गया पोलराइजिंग एंगल की हेल्प से। अब उसमें वेलोसिटी पूछ रहे हैं तो वेलोसिटी कितनी होगी, तो वेलोसिटी होती है सी बाई म्यू, तो ये आ जाएगा three into ten is power eight upon root three, तो वेलोसिटी उस मीडियम में आपकी आ जाएगी root three into ten is power eight metre per second. अगले वाले क्वेश्चन में कह रहे हैं एक लाइट रे है, wavelength lambda is passing through a pin hole of diameter capital D and effect is observed on the screen placed at a distance L from the pin hole. ठीक है, डायमीटर पिन होल का कैपिटल डी दिया है, स्क्रीन एल डिस्टेंस पे, वेवलेंथ जो है वो लैम्डा है। ठीक है, if approximations of geometrical optics are applicable, if D is greater than lambda, कुछ कुछ कंडीशंस आपको दी हुई हैं, ठीक है, कुछ कंडीशंस हैं वो आपको दी हुई हैं, ठीक है। तो बेसिकली इसका नाम होता है ये, बेसिकली इसका जो नाम होता है वो होता है फ्रेनल डिस्टेंस, कि फ्रेनल डिस्टेंस के आगे जो है वो आपकी रे OPTICS वैलिड नहीं होती, wave optics वैलिड होती है, और फ्रेनल डिस्टेंस से पहले जो होती है वो आपकी रे OPTICS वैलिड होती है। और अभी अभी फ्रेनल डिस्टेंस की जो वैल्यू होती है जेड से रिप्रेजेंट करते हैं, और वो होता है ए स्क्वायर अपॉन लैम्डा, जिसमें से ए जो है वो आपका होल का साइज है या स्लिट विड्थ है, और लैम्डा वेवलेंथ है, और जेड जो है वो डिस्टेंस है स्क्रीन से, ठीक। तो अगर, अगर इससे ज़्यादा है तो wave optics वैलिड होगी, और अगर इससे कम है ये स्क्रीन जो है, स्क्रीन जैसे हम, हम, हमारे, हमारे सिचुएशन में जो स्क्रीन की डिस्टेंस दी है वो दी है एल, और होल का डायमीटर दिया है कैपिटल डी और लैम्डा, तो एल जो है अगर डी स्क्वायर बाई लैम्डा से बड़ा है तो इसका मतलब wave optics वैलिड होगी, और एल जो है वो डी स्क्वायर बाई लैम्डा से छोटा है तो वो क्या हो जाएगी, रे OPTICS वैलिड हो जाएगी। अप टू गुड अप्रोक्सीमेशन जो होगा वो जियोमेट्रिक, ज्योमेट्रिकल OPTICS का वैलिड हो जाएगा यहाँ पे, ठीक। तो हमें ज्योमेट्रिकल OPTICS पूछ रहे हैं, wave optics नहीं पूछ रहे हैं, तो हम ये कंडीशन फॉलो करेंगे कि अगर स्क्रीन तक की डिस्टेंस जो है वो डी स्क्वायर बाई लैम्डा से कम है, इसको, इसका नाम होता है फ्रेनल डिस्टेंस, फ्रेनल डिस्टेंस, ठीक। तो इससे कम होना चाहिए, डी स्क्वायर बाई लैम्डा से कम होना चाहिए, तब ज्योमेट्रिकल OPTICS काम करेगी, ठीक है। एल जो है वो छोटा होना चाहिए डी स्क्वायर बाई लैम्डा से, इसका मतलब L lambda upon D square है जो छोटा होना चाहिए वन से, ठीक। तो क्या आंसर बनेगा आपका, सी पार्ट।
172 the width of the diffraction band vary, width जो है वो डिफ्रैक्शन की किस तरह से वेरी करेगी, तो विड्थ बना लेते हैं। विड्थ होती है lambda capital D upon small D, और सेंट्रल मैक्सिमा की विड्थ तो इंटू टू कर लेंगे, ठीक है। तो वेवलेंथ के इन्वर्सली है, गलत है। Directly to the width of the slit, वो भी गलत है। Directly as a distance between the slit and the screen, ये सही है, सी पार्ट सही है। Inversely the size of the source from which the slit is illuminated, size source के साइज से हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। स्लिट विड्थ से मतलब है, सोर्स के साइज से हमें कोई मतलब नहीं। तो आंसर क्या बनेगा इसका, C part. Unpolarised beam आ रही इंटेंसिटी आई नॉट की incident on a pair of Nicols making angle 60 degree with each other, ठीक है। तो सबसे पहले अनपोलराइज्ड लाइट आ रही है आई नॉट की, तो पहले निकोल प्रिज्म से जब ये निकलेगी तो इंटेंसिटी हाफ हो जाती है। अनपोलराइज जब पोलराइज होती है तो इंटेंसिटी हाफ हो जाती है आई नॉट बाई टू। फिर जब दूसरे प्रिज्म से निकलेगी, दूसरे निकोल प्रिज्म से निकलेगी, तो निकोल प्रिज्म दूसरा वाला 60 डिग्री एंगल बना रहा है पहले वाले से, तो यहाँ जो इंटेंसिटी आएगी वो आ जाएगी I naught by two cos square sixty. तो ये फाइनल आंसर आ गया I naught by eight, D part. A mixture of light consisting of wavelength 590 nanometer and unknown wavelength illuminates Young's double slit experiment, gives rise of two overlapping interference pattern on the screen. The central maxima of both the lights coincide, coincide करेगा ही करेगा. Further, it is found that the third bright fringe of known light, ठीक है, third maxima of 590 nanometer coincides with fourth maxima of unknown lambda. तो वेवलेंथ कितना होगा, ठीक है। तो पाथ डिफरेंस जो होगा वो थ्री इन थर्ड मैक्सिमा है ना, तो three into five ninety nanometre के बराबर होगा, और यही पाथ डिफरेंस इसके फोर लैम्डा के बराबर होना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे उसका फोर्थ मैक्सिमम बन रहा है। तो बस लैम्डा निकालने के लिए कुछ नहीं करना है, इसको फोर से ला के इधर डिवाइड कर देना है, ठीक है, और आपको लैम्डा मिल जाएगा। दो पॉइंट हैं पी और Q on the screen in Young's double slit experiment, और एस वन एस टू से WAVES आ रही हैं। एस वन एस टू से पी पॉइंट के लिए पाथ डिफरेंस जीरो है, तो वहाँ तो सेंट्रल मैक्सिमा बनेगा भाई, ठीक है, और क्यू पॉइंट के लिए path difference lambda by two है, ठीक है। तो अगर एक स्लिट की इंटेंसिटी आई नॉट है तो पी पॉइंट पे इंटेंसिटी जो होगी वो फोर आई नॉट हो जाएगी, ठीक। और क्यू पॉइंट पे इंटेंसिटी क्या होगी, तो अगर path difference lambda by four है तो phase difference pi by two आ जाएगा, और cos pi by two zero होता है, तो पी, सॉरी, क्यू पॉइंट पे जो इंटेंसिटी होगी वो टू आई नॉट होगी। एक बार कैलकुलेट करके देख लेना, और इनका रेशियो पूछ रहे हैं तो टू इस टू वन आ जाएगा आपका आंसर।
In a Young's double slit experiment, two slits acts at a coherent source of waves of equal amplitude A and wavelength lambda. In another experiment with the same arrangement, two slits are made to act as an incoherent source of the same amplitude and wavelength. If the intensity of the middle point of the screen in first case is I naught, देखो I1 जो होगी वो मैक्सिमम होगी तो वो फोर आई नॉट के बराबर होगी, और सोर्सेज जब इनकोहेरेंट है तो पूरी दूसरे केस में पूरी स्क्रीन पे यूनिफॉर्म इंटेंसिटी होगी और वो सिंपली दोनों इंटेंसिटीज का सिंपल सम होगी। तो दूसरे केस में इनकोहेरेंट के केस में सभी पॉइंट्स पे इंटेंसिटी टू आई नॉट के बराबर होगी। तो इनका रेशियो पूछ रहे हैं, इनका रेशियो क्या हो जाएगा, I one upon I two, so it is two is to one, A part. Two white dots are 1 millimeter apart on a black paper. They are viewed by a eye of pupil of diameter 3 millimeter. Approximately what is the maximum distance at which these dots can be resolved? और वेवलेंथ आपको दी हुई है, ठीक है। तो देखो क्या है, आपको डायमीटर दिया हुआ है, आपको वेवलेंथ दी हुई है, तो आप रिजॉल्विंग पावर का फॉर्मूला लिख सकते हो, ठीक है। डायमीटर दिया है, वेवलेंथ दी है, और रिजॉल्विंग पावर का हम फॉर्मूला लिख सकते हैं। और ये पूछ रहे हैं कि एक, एक मिलीमीटर उनके बीच की डिस्टेंस है तो कितने दूर से हम इनको देख सकते हैं, ठीक है। तो बना लेते हैं, खत्म हो गई बात। तो जो लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन होती है थीटा, वो आपका होता है 1.22 लैम्डा अपॉन कैपिटल डी, और थीटा जो होगा वो होगा दोनों डॉट्स के बीच की डिस्टेंस एक्स अपॉन जितनी दूर से हम इसको देख पा रहे हैं, ये जो डिस्टेंस होगी, ठीक। तो थीटा जो हो जाएगा वो हो जाएगा, वो एक्स तो 1 मिलीमीटर है, एक्स जो है वो 1 मिलीमीटर है यानी 10 की पावर माइनस थ्री। कितने दूर से देख पा रहे हैं, मान लिया मैंने कहा कि वो डिस्टेंस एल है डिवाइडेड बाई एल, ये एंगल बन जाएगा और ये हो जाएगा 1.22 लैम्डा। लैम्डा आपको दिया हुआ है 500 नैनोमीटर यानी 10 की पावर माइनस नाइन अपॉन आंख के प्यूपिल का डायमीटर 3 मिलीमीटर, तो 3 इंटू टेन इस पावर माइनस थ्री। तो उसको थोड़ा सा सॉल्व करेंगे और एल जो आंसर है वो आपका मीटर्स में आ जाएगा, ठीक है।